पुरे राज और इस सदन की आसाएं हैं काफी आखांचाएं हैं और एक आविवस्था का पूरा महौल है दूसरी तरफ और इसी में से एक रास्ता जरूर निकालेगी ये सरकार लोगों ने अपने बहुमत के बल पर दिया है ना करकि ये खरीद फरुद करके बनाई गई है हमारी सरकार है और ABM पर तो अभी भी सवाल है उसको तो अभी भी बैलेट में आना चाहिए ऐसी बात नहीं है हमने तो कहा है ABM में भी फुनर विचार करनी क्या हो सकता है और कई चुनतिया हमारे सामने हैं अध्यक्ष महुदे अध्यक्ष महुदे आज ये सदन है अध्यक्ष महुदे और जो चुनति सभी लोगों ने कहा कि सरकार के समझ कई चुनतिया है ये बात सही है चुनति है और हम लोगों ने इसको सुविकार किया है और ये सरकार के लिए चुनति नहीं बलकि सदन के लिए भी चुनति आज साइद सत्ता पक्ष के लोग आज विपक्ष में इसलिए चले गए हम सभी लोग कहीं न कहीं विगत पांच साल जिस तरीके से व स्विवस्था और उस पांच साल का संक्रमन काल कहा जा सकता है इसका नतीजा आज सत्ता पलट का द्रिश दिख रहा है यहां ने बज़ता अध्यक्ष पहुद्ध कई साथियों ने कहा कि हमने मुक्ष सची को कुछ पत्थर लिखा है उनको आदेश दिया है कि यहां पर जो लंबित खुतान है उसको रोक लगाने के लिए हाँ किनी कारणों से लगाया गया है क्योंकि अनुपूरक बजट भी आना था और जी सासा और अखंचाओं के साथ लोगों ने हमें सत्ता सोपा है उनके अनुरूप हमें हर कदम उठाने थे और समय आउदी आने के बाद भी आपको पता चलेगा कि यह सारे आदेश किसलिए आ रहे हैं क्योंकि आप सभी विद्दवान लोग है और आप लोग को भी कई माध्यमों से सभी चीज़े आपके जानकारी में आएगा इसने का मोबाइल पुड़ा है कि अगया है नहीं नहीं हादर मेरा यहां ने बिगरा तो अधिक्ष मौद है आपने देखा है इस बजट में अधिक्ष मौद है हम लोगों ने 4210 करोड आठ लाक रुपे का अनुपूरक बजट हम लोगों ने प्रस्तूत किया है सदन में रखा है इस दूतिया अनुपूरक प्रस्ताओं में विबीन विभागों के आवस्तिता को ध्यान में रख कर तयार किया गया है अधिक्ष मौद है हमारी सरकार ने विबीन परकार के अनुबंद कर्मिये जैसे आंगन बाड़ी सेवी का साय का विबीन सरेनियों के पेंसन भोगी सभी परकार के छात्र वीरती पारा सिक्षक एवंग मदरसा सिक्षकों की लंबी धुक्तान के लिए हमारे कैबिनेट की पहली बैठक में ये निर्ने लिया गया था अधिक्ष मौद है और जीने पूरा करने के लिए इस अनुपूरक में आवाईसक प्रावधान किये जा रहे हैं इन आवाईसकताओं के पूर्ती है ये दुतिया अनुपूरक प्रस्ताव तयार है अधिक्ष मौद है और ये 4208 करोड रुपे में अधिक्ष मौद है जिसका बैफ्रिकेशन इस तरीके से है कि इस अनुपूरक में अस्थापना व्याय में 1416 करोड रुपे 70 लाख रुपे तथा इसक्विमों के लिए 2793 करोड रुपे का प्रस्ताव है धिक्ष मौद है प्रस्तावित रासी के विरुद में जो सिरेंडर की रासी है अधिक्ष मौद है लगभग 2980 करोड एक लाख तथा भारत सरकार द्वारा पांसो पचासी करोड बीस लाख रुपे प्राप्त होनी है धिक्ष मौद है इस प्रस्तावित अनुपूरक विए विवरनी के फलसुरुप राजकोस्ट में मात्र एक हजार तीन सो अठासी करोड रुपे का अत्रिक्त भार पड़ेगा धिक्ष मौद है अनुपूरक अंतरगत किये जारे महत्पूर्ण उपलब्धी उबंदों काउले करना चाहूंगा धिक्ष मौद है जिसकी चिंताएं पूरे सदन को है जैसे बाल विकास महिला एवंग समाजिक सुरक्षा, विवाग अंतरगत, आंगन बाड़ी सेवी का सहाई का कुमान दे है तू 14 करोड 87 लाख रुपे का प्रावधान क्या जा रहा है अधिक्ष मौद है दूसरा अधिक्ष मौद है राज में बृद्धा पेंसन योजना, आदिम जन जाती पेंसन योजना, एवंग लगबग 533 करोड 58 लाख रुपे का प्रावधान क्या जा रहा है अधिक्ष मौद है, मात्र बंदना योजना एवंग अन्य योजना हित्व लगबग 86 करोड 74 लाख रुपे का प्रावधान क्या जा रहा है अधिक्ष मौद है, अधिक्ष मौद है हमारी सरकार के पर्थम म बखाय मांदे के भुक्तां या अन्य मदों में कुल 71.25 करोड रुपे का प्रौधान किया गया है अध्यक्जमाओदे सभी पारा सिक्षकों की चिंता है आंगन बाड़ी सेवी का साइका और अध्यक्जमाओदे कई जो निचले अस्थर के करमचारी है चाहे हो आंगन बाड़ी सेवी का साइका हो या हमारे सिक्षक में पारा सिक्षक हो जाहे मदर्सा कि इनको कई महनों से सरकार ने तनखे नहीं दिये और अगबारों में आपने कई बार पढ़ा भी होगा पैसे क्या भावें पारा सिक्षक हिलाज नहीं करा पाया उसकी जाने चली गई हम लोगों ने पहले आकर इस बात को डिने लिया है कि सरकार ने जिससे भी काम कराया है कोई भी करमचारी हो जिनके भी लंबित भुक्तान है उसको आविलम सबसे पहले भुक्तान किया जाए उसके पस्चार को जाए और इसके लिए अध्यक्ष महटे इधर अनुस्यची जन जाती अनुस्यची जाती अलफ संख्यक पिछडा वर कल्यान विवाग के अंतर गदा आवासी विद्दयाले के संचालन है तू विशेश केंद्रे सहायता के अंतरगर्द विशेश अंगी भूत योजना छात्रविर्ती अन्य है तू कुल पचास करोड का प्रावधान क्या जा रहा है अध्यक्ष महुद है अध्यक्ष महुद है विद्धूत भुक्ताओं को टेरिप सबसीडी एवंग अन्यमद में 355.57 करोड रुपे तथा डिवी सी और टिवी अनल का बकाया भुक्तान जेतू 200 करोड रुपे का प्रावधान किया जा रहा है अध्यक्ष महुद हम लोगों ने पहले आकर इस बात को देने लिया है कि सरकार ने जिस से भी काम कराया है कि कोई भी करम चारी हो जिनके भी लंबित भुक्तान है उसको अविलम सब से पहले भुक्तान किया जाय उसके पश्याशा है और इसके लिए अध्यक्ष महदे इधर हम्टे अनुस्चीब जन जाती अनुस्ची जाती अल्फ संख्यएक पीछडबा वर कल्यान विवाः कि अंतर्गता आवासी विद्ध य के संचालन है है तू विशेश केंद्रे सहायता के अंतरगर्द विशेश अंगी भूत योजना चात्रविर्ति अन्य है तू कुल पचास करोड का प्रावधान क्या जा रहा है अध्यक्ष मौध है अध्यक्ष मौध है विद्धूतु भुकताओं को टेरिप सबसीडी एवंग अन्य मद मे तीन सव पच्परन दस्मलाव पांच साथ करोड रुपे तथा डिवी सी और टिवी अन्यल का बकाया भुकतान हे तू 200 करोड रुपे का प्रावधान किया जा रहा है तक मौध है वैसे इसमें कई हजार करोड रुपे का बकाया भी भी पता नहीं पिछले सरकार ने एक भी उप्तान किया नहीं किया इतो नहीं पता भी तो आगे चलते चलते पता चलेगा बिजली की विवस्था इसलिए साइद आख मिचोनों की तरह भी चल रही है और उसको इसलिए उसको अभी हम लोग मतलब कहा जाए यह 200 करोड भी उट के मुझ में जीरा के बराबर है नहीं तो पता चले अकल को हमको कोई भी ऐसे ही हम लोगों ने पत्रातू थर्मल पाउर पहले ही बेज दिया अध्यक्ष मौदे हमारे पास कोई बिजली उत्पादन का संसादन है नहीं और अध्यक्ष मौदे ऐसे इस्तिति पर अभी काम चलाओ की विवस्था ही हम लोग आगे कर प